हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का Expert Dahe चैनल में स्वागत है। तो आज जो हमारा लेक्चर है वो डिफरेंशिएशन जो आर्टिकल हमने स्टडी किया है उसके रिवीजन का है। तो आज के लेक्चर में हम पूरा डिफरेंशिएशन स्टडी करेंगे, यानी कि अगले एक घंटे में आपका पूरा डिफरेंशिएशन यहाँ पे कंप्लीट होने वाला है। तो यहाँ पे जो बेसिक चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। जो पॉइंट्स हमने कवर किए हैं उस पॉइंट्स के रिलेटेड कुछ व्यूज़ मैं आपको बताऊंगा, किस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं, कैसे वेरी होते हैं, आपको कहाँ पे स्ट्रेस देना होगा, क्या आपको करना होगा, कौन सी बेसिक चीज़ें आपको यूज़ करनी है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज का ये हमारा लेक्चर है। ताकि कॉम्पिटिटिव में जब भी आप एग्जाम फेस करोगे, चाहे CET हो या फिर जी हो या फिर आईआईटी हो, तो इस एग्ज़ाम में आपको इस लेक्चर की हेल्प होगी और आपका पूरा स्टडी एक घंटे में हो जाएगा। तो इस चैप्टर के रिलेटेड इस थ्योरी को देखने के बाद अगर आपने कोई भी टेक्स्ट बुक, एमसीक्यू बुक से या फिर आपको दिए हुए शीट से क्वेश्चंस अगर फिर से सॉल्व किए तो आपको यहाँ बहुत ही हेल्प मिलेगी। तो हमारा जो आर्टिकल है वो है डिफरेंशिएशन। तो चलो, क्या है डिफरेंशिएशन? तो बेसिकली जो थीम है उसकी या फिर उसका जो मीनिंग है वो क्या है, डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन मतलब क्या कि जैसे भी हमारे पास क्लास होते हैं या फिर स्कूल होता है, स्कूल में क्या होता है कि जो बच्चे स्कूल में एंटर होते हैं उनको उनके क्लास के अकॉर्डिंग या फिर उनके एज के अकॉर्डिंग उन्हें डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। जो इसका मतलब क्या है, जो पूरा मॉब है उसको हमने क्या किया, क्लास वाइज सेपरेट किया। तो यही सेपरेशन को हम क्या बोलते हैं, डिफरेंशिएशन बोलते हैं। मतलब क्या कि जो कोई भी बड़ी चीज़ हो उनको क्या करो, डिवाइड करो छोटे छोटे पार्ट्स में। सो बड़े को कट कट करके आपने क्या बना दिया, छोटे छोटे पार्ट्स में उसका डिफरेंशिएशन कर दिया, तभी इसका मीनिंग क्या है, डिफरेंशिएशन है, डिफरेंशिएट कर दिया। ओके, तो ये डिफरेंशिएशन जो है इसके फाउंडर कौन है, तो आप सभी को पता होगा सर इसाक न्यूटन। न्यूटन जो है इसके फाउंडर, उन्होंने डिफरेंशिएशन का डिफरेंशिएशन को फाइंड किया था। तो अब डिफरेंशिएशन कहाँ से आया, तो उसका जो प्रिंसिपल है उसे हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल बोलते हैं। तो क्या है फर्स्ट प्रिंसिपल? First principle. तो चलो, किसी भी डिफरेंशिएशन में जब भी हमें डेरिवेटिव लेना होता है तो हमारे पास दो वेरिएबल्स हमेशा होते हैं। तो क्या होते हैं, जैसे भी हमने क्या किया, y is equal to f of x, ऐसे फंक्शन को रिप्रेजेंट किया। जैसे हम फंक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे देखो y is equal to f of x, that means y is a function of x। इसका मतलब जैसे जैसे x very होगा वैसे वैसे y भी क्या होगा, वेरी होगा। इसका मतलब y की वैल्यू जो है वो किस पे डिपेंड है, वो x पे डिपेंड है। तो y की वैल्यू अगर x पे डिपेंड है, यानी कि x किसी पे भी डिपेंड नहीं है, तो यहाँ पे x क्या हो गया आपका, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया।
क्या हो गया, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। और y जो है वो x पे डिपेंड है, तो आपका x क्या हो गया, डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया। ओके, तो आपका y dependent variable हो गया, x आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। तो आप जब भी किसी फंक्शन को डिफरेंशिएट करोगे तो डिफरेंशिएट करने के लिए एक बेसिक चीज आपको याद रखनी होगी कि आप डिफरेंशिएट हमेशा डिपेंडेंट वेरिएबल को with respect to independent variable he differentiate कर सकते हो। इसका मतलब आप y को with respect to x differentiate कर सकते हो। तो फिर इसका डेरिवेटिव मतलब क्या होता है, d y by d x is equal to f of x का डेरिवेटिव हम कैसे लिखते हैं, एफ डैश ऑफ एक्स। तो d by D x, ये क्या है आपका, d by D x जो है ये आपका डिफरेंशियल ऑपरेटर है, इसे हम कैपिटल D भी बोलते हैं। तो यहाँ सिंपली हम ऐसा भी लिख सकते हैं dy या फिर एफ डैश ऑफ एक्स, या फिर ऐसे भी लिखा जाता है f one of x. तो नोटेशन जो है डेरिवेटिव के वो अलग अलग होंगे, आपको इन्हें भी अच्छे से समझना होगा, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा नहीं होता कि एक ही नोटेशन यूज किया होता है। तो अक्सर क्वेश्चन में ऐसे नोटेशन यूज किए होते हैं जो हम रेयरली यूज करते हैं, तो आपको सभी को नोटेशंस पता होने चाहिए। तो ये डिफरेंट क्या है नोटेशन से related to representation of a derivative. तो ये जो डेरिवेटिव है ये कैसे आया, तो ये आया फर्स्ट प्रिंसिपल से। तो फर्स्ट प्रिंसिपल क्या है कि जैसे हमने देखा y is equal to f of x हमारा फंक्शन है, तो उसका डेरिवेटिव क्या आएगा, एफ डैश ऑफ एक्स आएगा। आपका चैप्टर पहले भी हो चुका है तो ये सभी चीजें आपको मालूम है। तो फिर एफ डैश ऑफ उसका डेरिवेटिव आएगा, तो फर्स्ट प्रिंसिपल से जैसे न्यूटन ने डेरिवेटिव फाइंड किया था तो कैसे लिखा था, f dash of x is equal to limit h tends to zero f of x plus h minus f of x upon h. Okay ना। तो फिर क्या है, limit h tends to zero f of x plus h minus f of x upon h. ये लिमिट जो है अगर ये लिमिट एग्जिस्ट होगा तभी हमें क्या मिलेगा, डिफरेंशिएशन मिलेगा। तो इसका मतलब ये भी है कि हर फंक्शन का डिफरेंशिएशन मिलता है ऐसा नहीं है। तो जैसे हमें पता है लिमिट का इवैल्यूएशन हर वक्त लिमिट इवैल्यूएट होगा ऐसा नहीं है, कुछ फंक्शन ऐसे भी होते हैं जिनके लिमिट्स इवैल्यूएट नहीं होते। तो इसका मतलब ये बना कि हर फंक्शन का डेरिवेटिव आपको मिलेगा ही ऐसा नहीं है। तो कुछ फंक्शन ऐसे भी होंगे जो डिफरेंशिएबल नहीं होंगे। तो ये लिमिट अगर एग्जिस्ट हुआ तो उस लिमिट को हम क्या बोलेंगे, एफ का डेरिवेटिव यानी फंक्शन का डेरिवेटिव बोलेंगे, यानी कि एफ डैश ऑफ एक्स बोलेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको क्या करना है, f dash of x find करना है at x is equal to a को, तो सिंपली आप x की जगह क्या पुट करो, a put करो, तो आपको क्या मिलेगा, f dash of a is equal to limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon h। तो ये आपका फॉर्मूला हो गया derivative at x is equal to a को। तो ये जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट है ये हो गया फर्स्ट प्रिंसिपल। तो यहां से अगर हम फर्दर मूव हुए कॉम्पिटिटिव के हिसाब से तो आपको एक और डिफिनेशन यहाँ पे मिलती है, if F dash of a minus is equal to f dash of a plus, then and then only f dash of a exist. तो ये भी एक अलग डिफिनेशन है। कैसी डिफिनेशन है आप अच्छे से सुनो। F dash of a minus is equal to f dash of a plus, तो इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग है लेफ्ट हैंड derivative एंड इसका मीनिंग है राइट हैंड derivative. अगर x is equal to a को left hand derivative is equal to right hand derivative आता है तभी हम क्या बोल सकते हैं, उस फंक्शन का derivative at x is equal to a को एग्जिस्ट होगा। अगर left hand derivative and right hand derivative same नहीं आते हैं तो हम ऐसा नहीं बोल सकते। तो ये जो differentiability का आर्टिकल है इसको अगर आपको और डिटेल में या डेप्थ में स्टडी करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में differentiability की क्या दी है, लिंक दी है, आप उसको अच्छे से देख सकते हो, जिसमें ये पूरा left hand derivative right hand derivative with example कैसे सॉल्व करने हैं मैंने दिया है। तो चलो यहाँ पे left hand derivative and right hand derivative अगर सेम आएगा तभी आप क्या बोल सकते हो, आपका डेरिवेटिव एग्जिस्ट होगा। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की डेफिनेशन क्या है, limit h tends to zero minus f of a plus h minus f of a upon h is equal to f dash of a minus and limit h tends to zero plus f of a plus h minus f of a upon h is equal to f dash of a plus। तो आपको अगर आप गौर से देखोगे आप देखोगे क्या है, सिमिलर डेफिनेशन है, सिमिलर नहीं है। यहाँ पे जो आप फंक्शन सिलेक्ट करते हो ना, ये फंक्शन सिलेक्ट करना बहुत जरूरी है। डेफिनेशन तो सेम रहेगी लेकिन फंक्शन क्या होंगे, चेंज होंगे। यहाँ पे जो आप f use करोगे, यहाँ पे जो फंक्शन यानी कि एफ ऑफ एक्स आप यूज करोगे वो कैसा होना चाहिए, h tends to zero minus यानी कि x tends to a minus, यानी कि इस डेरिवेटिव में आपको जो फंक्शन सिलेक्ट करना है वो फंक्शन कैसा होना चाहिए, x less than ए के लिए होना चाहिए। और इस डेरिवेटिव में आप यहाँ पे जो फंक्शन सिलेक्ट करोगे इस फंक्शन में एफ ऑफ एक्स जो है वो क्या होना चाहिए, ए से बड़ा होना चाहिए। तो दोनों में हम फंक्शन क्या करते हैं, अलग अलग यूज करते हैं। तो कौन सा फंक्शन यूज करना है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए जो फंक्शन यूज करना है वो फंक्शन ऐसा होना चाहिए जो x less than ए के लिए डिफाइन किया गया हो, और राइट हैंड डेरिवेटिव के लिए जो फंक्शन हम यूज करते हैं वो फंक्शन कैसा होना चाहिए, जो x greater than a के लिए डिफाइन किया गया हो। तो इस हिसाब से डेफिनेशन भी अगर सेम होंगी लेकिन फंक्शन क्या होंगे, अलग अलग होंगे। तो जैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप वहां जाके उसका जो प्रॉब्लम सॉल्व किया है उसे देख सकते हो, ताकि ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपकी परफेक्ट हो जाएगी। तो ये भी एक डेफिनेशन है जिससे हम चेक कर सकते हैं फंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है। तो अब जो फर्स्ट प्रिंसिपल हमने स्टडी किया है ओके ना। तो जो फर्स्ट प्रिंसिपल हमने स्टडी किया है उस फर्स्ट प्रिंसिपल की हेल्प से हमने क्या किए हैं, बहुत से फॉर्मुलेशंस को ऑब्टेन किया है। जैसे कि x का डेरिवेटिव क्या होता है वन, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है टू एक्स, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या होता है थ्री एक्स स्क्वायर। इस हिसाब से अगर हम ऐसे कंटिन्यू करेंगे तो x raise to N का डेरिवेटिव क्या आता है n, x raise to n minus one. Exponential में अगर हम चलेंगे तो ई रेस टू एक्स का डेरिवेटिव क्या है ई रेस टू एक्स, उसके बाद ए रेस टू एक्स का डेरिवेटिव क्या है a raise to x into log of a. तो ए हो गए एक्सपोनेंशियल में। लॉगरिथमिक लॉगरिथम में चलेंगे तो लॉग ऑफ एक्स का डेरिवेटिव क्या है वन अपॉन एक्स है, तो साइन ऑफ एक्स। ट्रिग्नोमेट्री में अगर हम चलेंगे तो साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या है कॉस एक्स, कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या है minus sine x, tan x का डेरिवेटिव क्या है sec square x, cot x का डेरिवेटिव क्या है minus cosec square x, sec x का डेरिवेटिव क्या है sec x into tan x, cot x sorry cosec x का डेरिवेटिव क्या है minus cosec x into cot x. तो ये जो बेसिक फॉर्मुलेशंस है उस फॉर्मुलेशंस को हमने स्टडी किया है। तो ये जो फॉर्मुलेशंस है वो कहाँ से ऑब्टेन्ड हुए हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल से ऑब्टेन्ड हुए। तो सेम प्रॉब्लम्स को हम कैसे लिखते हैं, जैसे कि साइन ऑफ एक्स मैंने लिखा तो साइन ऑफ एक्स की जगह क्या किया मैंने sine of a x plus b ऐसे लिखा, तो उसका डेरिवेटिव कैसे लेते हैं आपको पता है, साइन ऑफ समथिंग एज्यूम करते हैं। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे देखो sine of a x plus b, ये जो है मोनिक पॉलिनोमियल है, सिर्फ मोनिक पॉलिनोमियल के लिए हम ऐसा करते हैं साइन ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव, तो मुझे इसका क्या करना है डेरिवेटिव लेना है, तो साइन ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव क्या होगा, साइन का डेरिवेटिव क्या है कॉस, तो ए एक्स प्लस बी को ऐसे लिखेंगे, साइन ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव आ गया cos of something into something का डेरिवेटिव क्या आ गया a, a x plus b का डेरिवेटिव क्या है ए है। तो इस हिसाब से हम क्या करते हैं जनरलाइजेशन भी करते हैं, साइन ऑफ समथिंग का derivative cos of something into something का डेरिवेटिव, कॉस ऑफ समथिंग का derivative minus sine of something into something का डेरिवेटिव, टेन ऑफ समथिंग का derivative sec square of something into something का derivative, e raise to something उसका डेरिवेटिव क्या है e raise to something into something का डेरिवेटिव। तो इस हिसाब से जब भी हमने समथिंग एज्यूम किया समथिंग के डेरिवेटिव से हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं। इस तरह से फॉर्मूले जो हमने स्टडी किए थे उनका जनरलाइजेशन भी हमने यहाँ पे स्टडी किया है। ओके, तो इस हिसाब से आप बाकी फॉर्मुलेशंस को भी जनरलाइज कर सकते हो। तो उसके बाद जो आपका मेन आर्टिकल है वो है algebra of algebra of differentiation. देखो अलजेब्रा ऑफ Differentiation में बेसिक चीज क्या है कि अलजेब्रा मतलब क्या होता है, addition, subtraction, multiplication, division and scalar multiplication. तो सबसे पहले अगर आपके पास u And v ऐसे दो डिफरेंट फंक्शंस होंगे जिनकी आप क्या कर रहे हो, एडिशन, तो उसका डेरिवेटिव यानी कि d by D x क्या होगा, उसके लिए u and v दोनों भी क्या होंगे, फंक्शंस ऑफ x होंगे। इसका मतलब u क्या है, फंक्शन ऑफ x, यानी कि x क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था डेरिवेटिव के बारे में, उनके दो वेरिएबल के बारे में। तो यहाँ पे u and v दोनों क्या है, x के फंक्शंस है। तो u का डेरिवेटिव यहाँ पे क्या आएगा, d u by d x plus v का डेरिवेटिव क्या आएगा, d v by d x. तो ये जो प्रॉपर्टी है, इसका मतलब अगर दो फंक्शंस की एडिशन है उसका हम डेरिवेटिव लेंगे तो क्या होगा, तो हम डेरिवेटिव की क्या ले सकते हैं, एडिशन ले सकते हैं। यानी कि दो फंक्शन की एडिशन है उसका डेरिवेटिव कैसे लेना है, तो सिंपली दोनों के डेरिवेटिव की एडिशन लो। अगर उनका सब्ट्रैक्शन लेना है तो उनके सब्ट्रैक्शन की क्या लो, एडिशन लो। इसका मतलब क्या है, ये d by D x ये क्या है, डिफरेंशियल ऑपरेटर है। तो ये डिफरेंशियल ऑपरेटर क्या होता है, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के ओवर डिस्ट्रीब्यूट होता है। अच्छे से देखो क्या हो गया कि जो सब ऑपरेटर है ये क्या हो गया, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के ओवर डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो सेकेंड प्रॉपर्टी जो है वो है d by d x of k into u। अब यहाँ पे k क्या है, k जो है वो क्या है, स्केलर है। स्केलर का मतलब क्या होता है, कांस्टेंट है। और u क्या है, u is a function of x है। तो हमेशा हमें क्या सीखना है कि जो कांस्टेंट वेरिएबल के साथ आते हैं वो डेरिवेटिव के बाहर चले जाएंगे। इसका मतलब k into d u by d x होगा। तो क्या हुआ, इसका मीनिंग क्या है कि अगर स्केलर जो है, कांस्टेंट जो है वेरिएबल के साथ आएगा तो वो सर्वाइव कर जाएगा, वो ऑपरेटर के बाहर जाएगा। लेकिन कांस्टेंट अगर अकेला आएगा जिसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं है तब उसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो। इसका मतलब d by d x of अगर सिंपली k है तो इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, जीरो आएगा। तो आपको ये जानना जरूरी है कि कांस्टेंट विथ वेरिएबल होगा तो वो सर्वाइव करता है, ऑपरेटर के बाहर जाता है, लेकिन कांस्टेंट अकेला होगा तो उसका डेरिवेटिव जीरो होगा। तो थर्ड प्रॉपर्टी जो है जिसको हम प्रोडक्ट रूल भी बोलते हैं, अगर u and v ये दोनों x के फंक्शन से और उसका डेरिवेटिव अगर हमें लेना है, इसका मतलब d by d x of u into v, मतलब क्या होता है, सिंपल है, first as it is into derivative of second plus second as it is into derivative of first. First को ऐसे ही रखो, सेकंड का डेरिवेटिव प्लस सेकंड को ऐसे ही रखो, फर्स्ट का डेरिवेटिव, ये क्या है आपका प्रोडक्ट रूल है, product rule of a derivative. इसका मतलब क्या है कि मल्टीप्लिकेशन के ओवर जो आपका ऑपरेटर है वो क्या नहीं होता, वो स्प्लिट नहीं होता। तो इन सभी के प्रूफ्स भी हमें स्टडी करने हैं, लेकिन प्रूफ के लिए हमें कोई जल्दबाजी नहीं है। तो फोर्थ में देखिए क्या है, d by d x of u upon v, इसका मतलब ये क्या है, क्वोशंट रूल है, ओके ना। तो क्वोशंट रूल जो है कैसे बोलते हैं हम इसको, ये न्यूमरेटर, ए denominator, denominator as it is derivative of numerator minus numerator as it is derivative of denominator divided by square of denominator. ये क्या है आपका क्वोशेंट रूल है, इससे आप अच्छे से फैमिलियर हो। फर्स्ट से क्या है, denominator as it is derivative of numerator minus numerator as it is derivative of denominator upon square of denominator. तो इसको हम क्या बोलते हैं, क्वोशेंट रूल ऑफ डेरिवेटिव भी बोलते हैं। तो इसे ये बेसिक रूल्स है, इसे आपको अच्छे से समझना होगा according to operator differential, okay ना। डेरिवेटिव का जो ऑपरेटर है उनके क्या रूल्स है, इसे आपको अच्छे से समझना होगा। एक और चीज यहाँ पे आपको तंग करेगी, वो है लेबनिज नोटेशन। क्या है लेबनिज नोटेशन? अब लेबनिज नोटेशन क्या होते हैं, differentiability का जो आर्टिकल है उसमें मैंने आपको ये अच्छे से बताया है कि लेबनिज नोटेशन क्या होते हैं। कि चलो यहाँ पे अगर हमने क्या किया, x में इंक्रीमेंट की, x में बढ़ोतरी की, तो हमें क्या मिलेगा, x था तो इंक्रीमेंट कैसे लेते हैं, dx, तो इसे हम क्या बोलते हैं, लेबनिज नोटेशन बोलते हैं, इंक्रीमेंटरी रेशियो बोलते हैं। तो x में इंक्रीमेंट होगा तो अब x क्या होगा, x plus D x होगा। तो x क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, लेकिन y क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो y x पे डिपेंड है, इसका मतलब x बढ़ेगा तो y भी क्या होगा, अफेक्ट होगा। तो y प्लस y क्या होगा, जब डेल्टा x x में इंक्रीमेंट होगी तो डेल्टा y y में इंक्रीमेंट होगी, और new value x plus delta x है तो y की न्यू वैल्यू क्या होगी, y plus delta y होगी। तो फाइनल वैल्यू क्या है, y plus delta y, initial value क्या थी y, तो फाइनल माइनस इनिशियल, इसका मतलब क्या आ गया, चेंज, इसका मतलब ये आ गया डेल्टा y, ठीक है। तो डेल्टा y क्या होगा, so delta y is equal to f of x plus delta x minus f of x. अच्छे से देखो, y plus delta y यानी कि क्या है, f of x plus delta x and y की वैल्यू क्या है, f of x, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, डेल्टा y की वैल्यू कितनी आएंगी, f of x plus delta x minus f of x. तो दोनों साइड से हमने डेल्टा x से डिवाइड किया, so delta y upon delta x is equal to f of x plus delta x minus f of x upon delta x. तो अगर हमने लिमिट ले लिया, limit delta x tends to zero, तो यहाँ पे भी लिमिट ले लिया, limit delta x tends to zero, तो ये जो पार्ट आ गया, ये पार्ट आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हो, limit h tends to zero, h की जगह यहाँ पे क्या आया है, डेल्टा x, डेल्टा x क्या है, a small increment in x. तो देखो h की जगह डेल्टा x आ गया, f of x plus h, यहाँ पे क्या आ गया, x plus delta x और minus f of x upon h है, h की जगह क्या आया, डेल्टा x। तो इसका मतलब क्या है, h tends to zero है, delta x tends to zero है। तो ये भी क्या है, अकॉर्डिंग यहाँ पे हमने h notation use किया और यहाँ पे सिर्फ डेल्टा x notation use किया, तो ये क्या है, तो ये आपका f dash of x है। तो इसका मतलब क्या है, f dash of x यानी कि क्या, d y by d x, okay. तो इसका मतलब क्या है, limit Delta y delta x tends to zero delta y upon delta x is equal to d y by d x. ये आपकी क्या है, नोटेशन है। इस तरह के जो थ्योरम्स हमने स्टडी कर किए हैं, चाहे चेन रूल स्टडी किया हो, पैरामेट्रिक रूल स्टडी किया हो, इनवर्स फंक्शन थ्योरम यूज किया हो, जब भी थ्योरम का प्रूफ हमें देता था देना था तब हम limit delta x tends to zero delta y upon delta x is equal to d y by d x लिखते थे। तो ऐसा क्यों लिखते थे, वो फर्स्ट प्रिंसिपल से एंड लेबनिज नोटेशन से आया है। इसका डिटेल्ड प्रूफ मैंने लिंक में जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है उसमें है, तो आप चाहे तो यहाँ पे क्लियर हो गए तो वेल एंड फाइनल, अगर यहाँ से क्लियर नहीं हुआ है तो वहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हो। तो ये जो बेसिक चीजें हैं इनके एप्लीकेशन जो है आपने स्टडी किए हैं। तो यहाँ पे जो पार्ट था आपका डिफरेंशिएशन का फर्स्ट पार्ट था, अब इसका जनरलाइजेशन हम करेंगे। ओके, तो उसके जनरलाइजेशन में सबसे पहले हमें क्या स्टडी करना है, composite function theorem. Composite function theorem, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, चेन रूल बोलते हैं। इसे ही क्या बोलते हैं हम, चेन रूल। तो यहां से आगे आपने कहाँ स्टडी किया है, ट्वेल्थ में स्टडी किया होगा। ओके चलो देखो, तो कॉम्पिटिटिव में तो ऐसा इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ नहीं होगा। तो चेन रूल क्या है, इसका मतलब पहले कंपोजिट फंक्शन हमें पता होना चाहिए। कंपोजिट फंक्शन क्या है, चलो देखो यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, y is equal to f of g of x, इस तरह से मैंने क्या किया, फंक्शन ले लिया। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, f composite g of x, इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो ये जो फंक्शन है इसे हम क्या बोलते हैं, कंपोजिट फंक्शन बोलते हैं। तो मुझे करना क्या है, कंपोजिट फंक्शन का डेरिवेटिव लेना है, मतलब इसका डेरिवेटिव लेना है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, differentiate with respect to x. अब यहाँ पे आप कॉम्पिटिटिव में आपको कोई थ्योरम या उसका प्रूफ तो पूछने वाला है नहीं, तो आपको कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना होगा। आप सिर्फ क्या करो, यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर करो, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करने हैं। तो ये देखो, y is equal to f of into g of x, sorry into नहीं बोल सकते, f of g of x बोल सकते। सो डिफरेंशिएट किया तो y का डेरिवेटिव मतलब क्या, d y by d x is equal to, यहाँ पे ऑपरेटर ले लिया d by d x of f of g of x. तो आपको करना क्या होता है, जो सबसे पहले आता है ना उसका डेरिवेटिव लेते चलो। जब एक का डेरिवेटिव ले लिया ना तो उससे आगे का पार्ट वैसे ही लिखना है। इसका मतलब यहाँ पे पहले f का डेरिवेटिव आएगा, मतलब क्या, f dash of, अब आपने f का डेरिवेटिव ले लिया तो यहाँ से आगे का सब पार्ट आप वैसे ही लिखोगे g of x. तो अब ये f का हो गया, यहाँ से आगे का पार्ट का डेरिवेटिव बाकी है, so into d by d x of g of x.
ओके, तो f dash of g of x ये ऐसे ही रहेगा। अब डी, अब g का डेरिवेटिव लेना है, यानी कि क्या होगा g dash of x into, तो g का डेरिवेटिव ले ले लिया आपने तो उससे आगे का पार्ट आपको ऐसे ही लिखना है, इसका मतलब d by d x of x, तो ये वैल्यू वन आ जाती है। So f dash of g of x into g dash of x, ये इसका क्या आ गया, डेरिवेटिव आ गया। तो अगर यहाँ पे आपका फंक्शन कॉम्प्लिकेटेड होता है, y is equal to f of g of h of x, इस तरह से, तो देखो कितने थ्री फंक्शंस का आपके पास क्या है, कंपोजिशन है। तो आपको डरने की कोई बात है ही नहीं, सिर्फ आप रूल्स को फॉलो करो। क्या करना है, मुझे इसका डिफरेंशिएशन करना है, मतलब d y by d x is equal to, पहले इसका डेरिवेटिव ले लेना है। जब भी मैंने डेरिवेटिव लिया तो उससे आगे का पार्ट वैसे ही रखना होता है। सो एफ का डेरिवेटिव ले लिया एफ डैश, तो यहाँ पे g of h of x जो है ये ऐसे ही रहेगा, इनटू जो ऐसे ही रखा है उसका डेरिवेटिव मल्टीप्लाई करना है। So d by d x of g of h of x. तो अब क्या होगा, यहाँ पे आ गया f dash of g of h of x into, अब g का डेरिवेटिव ले लिया तो क्या होगा जी डैश, तो उससे आगे का पार्ट ऐसे लिखेंगे एच ऑफ एक्स, तो आगे के पार्ट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है। So d by d x of h of x, तो आगे क्या होगा f dash of g of h of x into g dash of h of x into, अब एच का डेरिवेटिव क्या है h dash of x, x का डेरिवेटिव क्या है वन, तो उसे लेने की जरूरत नहीं है। इस तरह से आपके कंपोजिट फंक्शन के डेरिवेटिव आते जाएंगे। अब होता क्या है, जब पावर फंक्शन होता है इस तरह से y is equal to f of g of x raise to n, चलो ऐसा ही आ गया। तो आपको करना क्या है, अंदर चाहे जो भी हो सबसे पहले क्या करना है, पावर फंक्शन का डेरिवेटिव लेना होता है। आप यहाँ पे गलती कर जाते हो, इसलिए मैंने यहाँ पे स्पेसिफिकली आपको बताया कि किसी भी फंक्शन में पहले पावर का डेरिवेटिव लेना होता है। तो सबसे पहले पावर का डेरिवेटिव क्या होगा, n into, ये ऐसे ही रहेगा f of g of x into n minus one, तो ये आ गया आपके पावर का डेरिवेटिव इनटू, अब इसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है d by d x of f of g of x, तो f of g of x का डेरिवेटिव कैसे फाइंड करना है यहाँ पे आपको बताया है। तो ये जो स्टेप है यहाँ पे आप क्या करोगे, कंटिन्यू करोगे। तो चेन रूल या कंपोजिट फंक्शन थ्योरम में सिर्फ ये जो बेसिक चीजें मैंने यहाँ पे बताई है, अगर आप इसे ही फॉलो करोगे तो आपके किसी भी क्वेश्चन का आंसर आना तय है। तो सिर्फ आपको क्या करना है, इस तरह से फॉलो करना है। और एक बात, जब भी आप डिफरेंशिएट करते हो ना तो सबसे पहले ऑप्शन को ऑब्जर्व करो, लर्न करो, ऑप्शन में क्या एक्सपेक्टेड है, ऑप्शन में आपकी जो डिमांड है वो क्या है। तो ऑप्शन को देख के आपको क्वेश्चन में कैसे सॉल्व करना है ये डिमांड का पता चल जाता है। तो सबसे पहले जब भी आप ऑप्शन रीड करो ना, जब भी आप क्वेश्चन रीड करो ना, तो आप क्या करो, पहले ऑप्शंस को भी रीड करो। तो ऑप्शंस जो होते हैं वो आपको गाइड करेंगे how to solve the problem.
तो यहाँ पे इस तरह से आपका चेन रूल फिनिश्ड हो जाएगा। तो चेन रूल पे बेस्ड बहुत से प्रॉब्लम्स है, आपने स्टडी किए होंगे या फिर आप कोई भी टेक्स्ट शीट आपको दिया गया है उससे सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे सेकेंड कैटेगरी जो है वो है derivative of inverse function, derivative of inverse function. देखो अब डेरिवेटिव ऑफ इनवर्स फंक्शन, सबसे पहले आपको क्या स्टडी करना है, इनवर्स फंक्शन क्या होता है ये स्टडी करना है। इनवर्स फंक्शन आपका कब एग्जिस्ट होगा ये स्टडी करना है। हमेशा इनवर्स फंक्शन एग्जिस्ट होगा ऐसा नहीं है। जब भी आपका जो मेन फंक्शन है, इसका मतलब चलो आपने y is equal to f of x ले लिया, अगर आपका f of x one one है, आपका f of x onto है, तभी वो क्या होगा, बाइजेक्टिव होगा। और अगर फंक्शन बाइजेक्टिव होगा तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट होगा। तो हर किसी फंक्शन का जो इनवर्स है वो एग्जिस्ट होता है ऐसा नहीं है, उसके लिए फंक्शन का बाइजेक्टिव होना जरूरी है। तो वन वन को हम इंजेक्टिव भी बोलते हैं और ऑन टू को हम सुर्जेक्टिव भी बोलते हैं। जो पैरेलल वर्ड्स है ये आपको याद रखने होंगे क्योंकि क्वेश्चन में इसी टाइप के वर्ड्स का यूज किया जाता है। तो आपका फंक्शन वन वन होगा, ऑन टू होगा, इसका मतलब इंजेक्टिव होगा, सुर्जेक्टिव होगा तभी वो बाइजेक्टिव होगा, और फंक्शन बाइजेक्टिव होगा तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट होगा। तो अब इसका इनवर्स एग्जिस्ट होगा तो क्या होगा, x is equal to f inverse of y। तो हमने यहाँ पे स्टडी भी किया है कि अगर y is equal to f of x जो फंक्शन है उसका inverse x is equal to f inverse of y होगा तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, इनवर्स फंक्शन का derivative d x by d y is equal to one upon d y by d x. Okay, तो ये जो इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव क्या क्या है, थीम है। तो अगर आपको ऐसा पूछा गया suppose y is equal to root of x minus five, ये आपको फंक्शन दिया है, अच्छे से देखो y is equal to root of x minus five आपको फंक्शन दिया है और आपको पूछा है कि इस फंक्शन के इनवर्स का डेरिवेटिव फाइंड करो। तो आपको इसका डेरिवेटिव नहीं फाइंड करना है, इसके इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो आप क्या करोगे, पहले इस फंक्शन का इनवर्स फाइंड करोगे और जब आप इसका इनवर्स फाइंड करोगे उसके बाद उसका डेरिवेटिव फाइंड करोगे। It's too hectic. तो सीधी सी बात है, आप क्या करो यहाँ पे थ्योरम का यूज करो ना। क्या है, y is equal to root of x minus five है, तो इसका जो इनवर्स फंक्शन होगा वो कैसे आएगा, x is equal to f inverse of y में आएगा, और उसका डेरिवेटिव कैसे लेते हैं, dx by dy is equal to one upon dy by dx. So clear है, ये फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव क्या है, इसका डेरिवेटिव क्या है, dy by dx is equal to one upon two root of x minus five है। तो इस फंक्शन का डेरिवेटिव अगर ए है तो आपको पता है इस फंक्शन का इनवर्स का डेरिवेटिव क्या है, ये फंक्शन है इसके इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होता है, dx upon dy, और dx upon dy क्या है, one upon dy by dx. So dy by dx तो आपके पास पहले से ही है, so one upon one upon dy by dx की वैल्यू यहाँ से पुट करूंगा, two root of x minus five ये कहा जाएगा ऊपर, तो आपको क्या मिलेगा, two root of x minus five. Okay ना। तो आपने क्या किया, इस फंक्शन को इसका इनवर्स फाइंड किया ही नहीं, इसके इनवर्स को फाइंड किए बिना आपने क्या किया, उसका डेरिवेटिव फाइंड कर लिया। तो ये जो बेसिक थीम है ना, इसे आपको अच्छे से समझना होगा। अगर आप इसे अच्छे से नहीं समझोगे ना तो कॉम्पिटिटिव का कोई भी क्रिटिकल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते। तो अगर आपके इसके एग्जाम्स एग्जाम्पल की प्रैक्टिस अगर आपको चाहिए, इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आपको चाहिए, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में डेरिवेटिव ऑफ इनवर्स फंक्शन में एक लिंक पोस्ट की है, अगर आप उसे देखोगे तो आपको इस टाइप के ढेर सारे प्रॉब्लम्स वहां पे मिलेंगे, आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो चलो, ये जो इनवर्स फंक्शन था, तो इसी की हेल्प से हमने पहले क्या किया, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन यानी कि sine inverse of x, cos inverse of x, tan inverse of x, cot inverse of x, okay ना, उसके बाद sec inverse of x and cosec inverse of x, इनके डेरिवेटिव को फाइंड किया। तो सभी इसके डेरिवेटिव आपको पता होंगे। साइन इनवर्स ऑफ एक्स का डेरिवेटिव क्या है, one upon root of one minus x square. Cos inverse x का डेरिवेटिव आपको पता है minus one upon root of one minus x square. Tan inverse x का डेरिवेटिव आपको पता है one upon one plus x square. Cot inverse x का डेरिवेटिव पता है minus one upon one plus x square. Sec inverse x का डेरिवेटिव पता है minus sorry one upon x into root of x square minus one and cosec inverse x का डेरिवेटिव आपको पता है minus one upon x into root of x square minus one. तो ये जो क्वेश्चन है इसके सामने आपको वहां पे देखो x की वैल्यूएशन भी दी है, जैसे यहाँ पे x की वैल्यूएशन दी थी minus one to one and y की वैल्यूएशन दी थी minus pi by two to pi by two. तो जो x की वैल्यूएशन थी x belongs to closed interval of minus one to one and y belongs to closed interval of minus pi by two to pi by two. आपने प्रूफ स्टडी किए होंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। तो ये जो वैल्यूएशंस थी ये क्यों दी थी, इसका आपने कभी थिंक किया है इसके ऊपर? तो x की वैल्यू यहाँ बिलोंग करनी चाहिए एंड y की वैल्यू इसी के बीच होनी चाहिए, तभी हम sin inverse x का derivative one upon one root of one minus x square ले सकते हैं। तो ये जो वैल्यूएशन थी, ये लिमिटेशंस जो है वो क्यों है, तो वो क्यों है क्योंकि इसके लिए ये कौन सा फंक्शन है, इनवर्स फंक्शन है। जैसे मैंने आपको बताया कि हर किसी इनवर्स फंक्शन एग्जिस्ट नहीं होता, हर किसी का इनवर्स फंक्शन एग्जिस्ट नहीं होता। तो इनवर्स कब एग्जिस्ट होगा, जब वो फंक्शन बाइजेक्टिव होगा। तो साइन इनवर्स ऑफ एक्स अगर हमने y पे ये रिस्ट्रिक्शंस नहीं लिए तो साइन इनवर्स ऑफ एक्स कभी भी एग्जिस्ट नहीं होगा, क्योंकि साइन का जो फंक्शन है वो कभी बाइजेक्टिव नहीं होगा। तो अगर y की वैल्यू हमने minus pi by two to pi by two के बीच में ली, तभी साइन ऑफ एक्स जो आपका फंक्शन है वो बाइजेक्टिव होगा और तभी साइन इनवर्स ऑफ एक्स जो है वो एग्जिस्ट होगा। तो ये एग्जिस्टेंस जो है आपको अच्छे से समझना होगा। तो ये हो गया आपका बेसिक। ये ये चीज भी आपको बहुत जरूरी है कि आपको इनवर्स फाइंड किए बिना आप उसका डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हो। तो ये चीज है, यहाँ पे ये जो रिलेशन है, ये जो टर्मिनोलॉजीज है, ये जो कंडीशंस है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। फॉर्मुलेशन तो कोई भी लर्न कर लेता है, लेकिन फॉर्मुलेशंस पे क्वेश्चन नहीं आते, क्वेश्चन आते हैं कंडीशंस पे, तो वो भी आपको जान लेना जरूरी होगा।
तो इस टाइप में आपको कौन से प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं इनको भी अच्छे से समझ लो। चलो देखो यहाँ पे बोर्ड पे, तो ये जो इनवर्स फंक्शन है ना, इसमें ज्यादातर जो प्रॉब्लम्स पूछे जाते हैं वो इस टाइप में होते हैं, sine inverse of something, cos inverse of something and tan inverse of something, इस कैटेगरी में। तो अब क्या करना है, साइन इनवर्स ऑफ, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। चलो यहाँ पे ऐसा हो सकता है three x minus four x cube, इस कैटेगरी में। तो आपको समझना होगा यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर और यहाँ पे क्यूब, ये कोई ना कोई तो क्या होगा, फॉर्मूला होगा। तो ऐसा भी हो सकता है four x cube minus three x. तो आपको समझना होगा ए फोर ए, ए थ्री ए और ए थ्री ए, ये भी किसी फॉर्मूले की तरफ इंटेंशंस देते हैं। तो अगर आपने यहाँ पे साइन थीटा पुट किया तो ये पूरा फॉर्मूला किसका होगा, साइन थ्री थीटा का होगा। और अगर आपने इस फॉर्मूले पे गौर किया तो ये क्या होगा, कॉस थ्री थीटा का होगा। तो अगर आपने x के लिए पुट किया तो यहाँ पे जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, sine inverse of sine three theta, ये दोनों आइडेंटिटी हो गए, क्या मिलेगा थीटा। सो थ्री थीटा की वैल्यू क्या पुट की थी, साइन साइन एक्स, ओके ना। थीटा क्या पुट किया था आपने, x की वैल्यू क्या पुट की थी, x is equal to sine theta, therefore theta is equal to क्या होगा, साइन इनवर्स ऑफ एक्स। तो three into sine inverse of x, तो इस ये हो गया आपका y। तो यहाँ पे आपने क्या किया, बाय पुटिंग प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई किया और उसके बाद आप क्या करोगे, डिफरेंशिएट। तो डिफरेंशिएट करने के बाद d y by d x is equal to three into sine inverse x का derivative सबको पता है one upon root of one minus x square. Okay okay, तो यहाँ पे आपने क्या किया अच्छे समझो, अगर cos three theta होता ना तो यहाँ पे आप क्या करते, cos three theta की तरफ चलते, तो साइन इनवर्स cos तो आइडेंटिटी होता नहीं, तो आप क्या करते, तब आप क्या करते, allied angle का यूज करते। So sine inverse of cos three theta को आप क्या लिखते, sine of pi by two minus three theta. अब ये आइडेंटिटी होगा pi by two minus three theta, यानी कि pi by two minus three sine inverse of x, इसका derivative आएगा जीरो माइनस थ्री इंटू इसका derivative आएगा one upon root of one minus x square. तो यहाँ पे आपने क्या किया अच्छे से देखो, यहाँ पे आपके फॉर्मुलेशन, ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मुलेशन जो है, allied angle जो है वो अच्छे होने चाहिए। तो जो ऑब्जर्व क्या करना है, कांस्टेंट को ऑब्जर्व करना है, three four cube four three three, तो इस टाइप के प्रॉब्लम्स को एडजस्ट करना है। तो पुटिंग में क्या होता है, अगर बाहर साइन इनवर्स है ना तो अंदर क्या हो सकता है, sine two theta, sine three theta, cos two theta या फिर cos three theta, इस टाइप के फॉर्मुलेशन सेट होते हैं। तो आप पुटिंग करके यहाँ जा सकते हो। साइन इनवर्स था, साइन में आ गया तो कोई बात नहीं, कॉस में आ गया तो allied angle का यूज करो, उसे कहाँ ले जाओ, साइन में ले जाओ, फिर साइन इनवर्स इंटू साइन क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी हो जाएगा।
तो समझो क्या करना है आपको, अगर आपके बाहर कॉस इनवर्स है तो अंदर ऑब्जर्व करो। ऑब्जर्व क्या करना है, कॉन्स्टेंट्स को ऑब्जर्व करो, तो आपको पता चलेगा इसके अंदर कुछ ना कुछ तो फॉर्मूला सेट होता है। क्या होगा, कुछ तो कुछ फॉर्मूला यहाँ पे सेट होगा। तो यहाँ के अंदर क्या आएगा, साइन टू थीटा आएगा, साइन थ्री थीटा आएगा, कॉस टू थीटा आएगा, कॉस थ्री थीटा आएगा। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ फॉर्मुलेशंस क्या होगा, एडजस्ट होगा। तो साइन में आएगा तो आपको इसे कन्वर्ट करना होगा कॉस में, लेकिन कॉस में आएगा तो कोई बात नहीं, कॉस इनवर्स कॉस आइडेंटिटी हो जाएगा। और फिर आपको क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। इस टाइप के प्रॉब्लम्स आपने सॉल्व किए होंगे। तो आपकी बेसिक चीज क्या है कि बाहर साइन इनवर्स है ना, अंदर कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन है, तो आप डायरेक्टली डिफरेंशिएट मत करो। आप ऐसे कर देते हो कि साइन इनवर्स ऑफ, आप इसे बोलोगे समथिंग, तो साइन इनवर्स का derivative आपके पास है one upon root of one minus x square, तो one upon root of one minus something, फिर समथिंग का derivative, ये कॉम्प्लिकेटेड होता जाएगा, ओके ना। तो क्या करो, ऑब्जर्व करो, बाहर साइन इनवर्स है ना बाहर, तो अंदर कुछ तो कुछ साइन या कॉस की टर्म आने वाली है, तो वो टू थीटा में होगी, थ्री थीटा में होगी, या फिर sine of x plus y के एक्सपेंशन में होगी। कॉस इनवर्स है ना बाहर, तो अंदर पुट करने के बाद कुछ तो ऐसा मिलेगा जो टू थीटा होगा या फिर थ्री थीटा में होगा या फिर एक्स प्लस वाई में होगा, ओके ना। तो ये हो गई ये बेसिक चीजें। ऐसा भी हो सकता है, चलो यहाँ पे अगर हमने देखा cos inverse of sine of x, three sine x minus four cos x upon five, तो आपको ये बेसिक चीजें समझनी होंगी कि कॉस इनवर्स है तो अंदर कुछ तो कॉस कॉस के फॉर्मुलेशन या फिर साइन के फॉर्मुलेशन बनेंगे। तो अगर मैंने यहाँ पे थ्री बाय फाइव को कॉस ए पुट किया तो डेफिनेटली साइन ए जो है वो क्या आएगा, फोर बाय फाइव आएगा। देखो अच्छे से, मैंने कॉस ए को क्या पुट किया थ्री बाय फाइव, तो उस हिसाब से साइन ए क्या आएगा four by five. So three by five को क्या पुट किया cos A, four by five का क्या आ गया साइन ए, तो क्या होगा कॉस इनवर्स ऑफ, ये हो गया आपका cos A into sine x minus sine A into cos x. तो इसको अरेंज किया cos in sine A cos B minus cos A sine B, तो ये साइन का फॉर्मूला है एक्स माइनस ए का। तो अब एक कॉस इनवर्स है, ये साइन ए, फिर allied angle का यूज किया, कॉस इनवर्स ऑफ साइन को कॉस में लिखना है तो pi by two minus x minus a इस तरह से लिखेंगे। अभी आइडेंटिटी होगा, so pi by two minus x plus a, a भी कांस्टेंट है, ए भी कांस्टेंट है, तो इसका derivative क्या आएगा माइनस वन आएगा। तो ये जो बेसिक चीजें है ना, ये आपको स्टडी करनी है, ये आपको कैप्चर करनी है। बाहर कॉस इनवर्स है तो अंदर कुछ तो सेटिंग होगी और उस सेटिंग को आपको फाइंड करना है। ज्यादा नहीं है, थ्री टू फोर सेटिंग से, जैसे मैंने आपको बताया डबल एंगल ट्रिपल एंगल में होगा, allied angle में होगा, या फिर साइन कॉस के एक्सपेंशन में होगा, जैसे sine of x plus y, sine of x minus y, cos of x plus y और cos of x minus y. So basic चीजें ये डबल और ट्रिपल एंगल और हाफ एंगल।
और allied angle और sine of x plus y x minus y cos of x plus y cos of x minus y, इस टाइप के एक्सपांशन में होगा। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे ना तो इस टाइप में आपका कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो आप इजीली क्या करोगे, सॉल्व करोगे। अब okay, so tan inverse, tan inverse में जो कैटेगरी है उनको देखो क्या है कि tan inverse में यहाँ पे क्या आएगा, या तो tan to theta का फॉर्मूला सेट होगा, या फिर tan three theta का फॉर्मूला सेट होगा, या फिर क्या होगा tan inverse of वो x plus y upon one minus x y, या फिर tan inverse of x minus y upon one plus x y, इस कैटेगरी में जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप पुटिंग करके tan theta में ला सकते हो या फिर पुटिंग करके tan three theta में ला सकते हो। अगर ऐसा नहीं होगा तो डेफिनेटली ये जो प्रॉब्लम है वो इस कैटेगरी में जाएगा। तो इस कैटेगरी में कैसे जाएगा, तो आपको यहाँ पे बेसिक चीज ऑब्जर्व करनी होगी कि डिनोमिनेटर में यहाँ पे क्या है, वन है, डिनोमिनेटर की लीडिंग टर्म क्या है, वन है। तो उसके बाद यहाँ पे एक्स वाई जो फैक्टर है, एक्स एंड वाई, उनकी वही एडिशन है, और यहाँ पे जो फैक्टर है उनकी वही ऊपर सब्ट्रैक्शन है। तो अगर वन माइनस होगा तो इस फैक्टर के ऊपर एडिशन होनी चाहिए, और अगर वन प्लस होगा तो इस फैक्टर की ऊपर क्या होनी चाहिए, सब्ट्रैक्शन होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखो, चलो अगर आपके पास क्या है, tan inverse of two x plus sorry yes two x plus five upon minus x square minus five x minus five, इस तरह से आपका क्वेश्चन है। तो आप इसे कैसे सॉल्व करोगे, तो ये समथिंग है, आप बोलोगे tan inverse of something, फिर क्या बोलोगे इसका derivative क्या आएगा, one upon one plus something का स्क्वायर इनटू समथिंग का derivative, ये टू एक्टिव हो जाएगा। तो आप क्या करो, इसे पहले अरेंज करो। तो आपको क्या कहा है, इस फॉर्मूले में तो आएगा नहीं, यहाँ जाएगा नहीं, तो आपको इन दोनों में से कहीं तो उसे ले जाना है। तो कैसे ले जाओगे, तो सबसे पहले डिनोमिनेटर की लीडिंग टर्म वन होनी चाहिए। तो लीडिंग टर्म वन करने के लिए आपके पास दो वे है, एक तो आप एड एंड सब्सट्रैक्ट वन कर लो, या फिर क्या करो डिवाइड बाय डिवाइड कर लो। तो यहाँ पे डिवाइड से तो वो होगा नहीं, इसलिए मैं एड एंड सब्सट्रैक्ट की तरफ जाऊंगा। So tan inverse of two x plus five divided by, यहाँ पे वन ऐड किया, minus x square minus five x minus five, यहाँ वन ऐड किया इसलिए यहाँ पे सब्सट्रैक्ट किया। तो फिर क्या होगा, tan inverse of two x plus five upon, अब यहाँ पे वन माइनस कॉमन ले लिया, so x square plus five x minus five minus one यानी कि माइनस सिक्स, माइनस बाहर गया, सो प्लस सिक्स ऐसा आएगा। तो इसके फैक्टर अगर हमने फाइंड किए तो क्या मिलेगा, tan inverse of two x plus five upon one minus, यहाँ पे आ गए एक्स प्लस थ्री, यहाँ पे आ गए एक्स प्लस टू। तो इस कैटेगरी को यहाँ एडजस्ट करो, यहाँ पे क्या आ गया वन माइनस, तो ये जो फैक्टर है इनकी एडिशन ऊपर होनी चाहिए। तो फिर क्या होगा, tan inverse of x plus three x plus two की addition, x plus three plus x plus two upon one minus x plus three X plus two, bracketing किया तो देखो x plus x यानी कि two x, three plus two यानी कि फाइव। तो अब देखो इस फॉर्मूले को इससे कंपेयर करो, यहाँ पे वन है माइनस एक्स, यहाँ एक्स है या वाई है, या एक्स है या वाई है, तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, tan inverse of x plus tan inverse of y, और इसे कैसे लिख सकते हैं, tan inverse of x minus tan inverse of y। तो ये क्या होगा, tan inverse of x plus three plus tan inverse of x plus two. इसका derivative आपको पता है one upon one plus x plus three का square plus one upon one plus x plus two का स्क्वायर। सो डायरेक्ट सॉल्व करने से बेटर क्या है, आप अच्छे से फॉर्मुलेशन में कन्वर्ट कर लो। अच्छे से फॉर्मुलेशन में कन्वर्ट करोगे तो आपका आंसर बहुत ही आसान हो जाएगा। ट्रिक्स भी बहुत आसान है, क्या कर लो, एड एंड सब्सट्रैक्ट वन कर लो, ओके ना। तो क्या करोगे, लीडिंग टर्म होनी चाहिए। बेसिक रूल देखो कि जब भी tan inverse होगा आपके डिनोमिनेटर की लीडिंग टर्म क्या होनी चाहिए, वन। तो आप वन कैसे कर सकते हो, आइदर बाय डिवाइडेशन और by addition, add and subtract one. यहाँ पे मैंने एड एंड सब्सट्रैक्ट की ट्रिक्स बताई। अगर इस तरह से होता tan inverse of cos of x plus sine of x upon cos of x minus sine of x, इस कैटेगरी में तो होगा क्या नहीं। तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप एड एंड वन सब्सट्रैक्ट करके आंसर नहीं ला सकते, तो आपको करना क्या होगा, tan inverse of cos x के न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में डिवाइड किया, cos x upon cos x यानी कि one plus sine x upon cos x यानी कि tan x upon cos x upon cos x यानी कि one minus sine x upon cos x यानी कि tan x। ये सीधा आपका फॉर्मूला है tan inverse of tan of pi by four plus x. तो फिर ये दोनों क्या हो जाएंगे, identity, pi by four plus x. तो आप इसे डिफरेंशिएट करने की वजह आप इसे डिफरेंशिएट करोगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो ये जो बेसिक ट्रिक्स है tan inverse के लिए ये मैंने आपको यहाँ पे बताई। तो अब हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है लॉगरिथमिक Differentiation. ओके, तो फिर क्या होगा, देखो लॉगरिथमिक Differentiation, तो ये जो कैटेगरी है इसमें क्या क्या करना है हमें अच्छे से देखो कि लॉगरिथमिक Differentiation कब अप्लाई करना है, जब फंक्शन रेज टू फंक्शन होगा तब, फंक्शन रेज्ड टू फंक्शन जब होगा तब हमें इस कैटेगरी का यूज करना है, या फिर multiple times multiple times multiplication या डिवीजन होगा तब भी हमें इसी प्रॉपर्टी का यूज करना होता है। देखो अच्छे से क्या है, अगर आपका f of x sorry y क्या है, f of x raise to g of x है, यानी कि वेरिएबल रेस टू वेरिएबल अगर आता है तो हमें क्या करना पड़ेगा, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से उसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो ऐसे तो हम इसका डिफरेंशिएशन नहीं कर सकते, इसलिए हम यहाँ पे लॉग अप्लाई करते, log of y is equal to f log of f of x raise to g of x। तो ये पावर आगे आएगी, g of x into log of f of x is equal to log of y। तो अब आप यहाँ पे डिफरेंशिएट करोगे, इसका डिफरेंशिएशन आ जाएगा और यहाँ पे प्रोडक्ट रूल का यूज करोगे। तो इस टाइप में अगर फंक्शन रेस टू फंक्शन होता है तो आपको उसका डेरिवेटिव लेने के लिए लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन ही यूज करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे इसके लिए हमारे पास शॉर्टकट है, तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे इसका शॉर्टकट डिटेल में दिया है, तो आप उसको देख सकते हो। तो फिर इसके बाद यहाँ पे क्या है, मल्टीपल टाइम मल्टीप्लिकेशन। चलो हमारा y क्या है, cube root of x minus three x raise to two x minus two raise to five upon x minus one into x plus three raise to seven. तो इस कैटेगरी में है। तो ये जो फंक्शन है बहुत ही क्रिटिकल है, इसके लिए हम कौन सा रूल यूज करेंगे तो ये डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इससे क्या करो, लॉग अप्लाई करो। तो पहले अरेंज करने के बाद इसे अगर हमने ऐसे लिखा क्या होगा, x minus three raise to two by three into x minus two raise to five by three divided by x minus one raise to one by three into x plus three raise to seven by three. तो लॉग अप्लाई करेंगे, आपको पता है लॉग अगर मल्टीप्लिकेशन होगा तो लॉग की एडिशन होगी, और अगर सब्ट्रैक्शन होगा तो सॉरी डिवीजन होगा तो लॉग की सब्ट्रैक्शन होगी। सो फिर लॉग अप्लाई करने के बाद क्या मिलेगा, log of y is equal to log of x minus three raise to two by three plus log of x minus two raise to five by three minus log of x minus one raise to one by three minus log of x plus three raise to seven by three. तो ये जो पावर है ये क्या होंगी, आगे आएंगी, और उसके बाद आप क्या करोगे, डिफरेंशिएट करोगे, तो ये बहुत ही इजीली आपका आंसर आ जाएगा। तो ये जो कैटेगरी है लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन कब यूज करनी है, कैसे यूज करनी है, और इसके लिए सीधा शॉर्टकट है, आप शॉर्टकट का यूज करके वन मिनट के अंदर ही आंसर फाइंड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको नीचे लिंक दी है। तो इस कैटेगरी के बाद आपके पास जो कैटेगरी आती है वो है पैरामेट्रिक डिफरेंशिएशन। क्या है, पैरामेट्रिक डिफरेंशिएशन।
तो ये जो पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन है इसका क्या यूज है, इसे भी आप अच्छे से समझ लो, जान लो, पहचान लो कि पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन मतलब क्या है। X is a function of t होता है and y is a function of t होता है। तो फाइंड क्या करना है मुझे, फाइंड करना है dy by D x. तो यहाँ पे x is function of t है, इसका मतलब t independent variable है, x t पे डिपेंड है, और y is u of t, इसका मतलब t independent variable है एंड y g t पे डिपेंड है। इसका मतलब x and y दोनों के दोनों डिपेंडेंट वेरिएबल है। डिफरेंशिएशन के स्टार्टिंग में हमने देखा था कि हम हमेशा डिपेंडेंट वेरिएबल को with respect to independent variable differentiate कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अब हम क्या कर रहे हैं, एक डिपेंडेंट वेरिएबल को दूसरे डिपेंडेंट वेरिएबल से डिवाइड कर रहे हैं, सॉरी डिफरेंशिएट कर रहे हैं। तो फिर एक डिपेंडेंट वेरिएबल को दूसरे डिपेंडेंट वेरिएबल से डिफरेंशिएट करने के लिए हमारे पास क्या है, पैरामीट्रिक रूल है। ये बेसिक जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो इसे हम डिफरेंशिएट करने के बाद हमें क्या मिलेगा, dy by D T मिलेगा, और इसे डिफरेंशिएट करने के बाद हमें क्या मिलेगा, dx by D T मिलेगा। So dy by d x कैसे फाइंड करना है, dy by d t upon d x by d t. इसका मतलब dy by D T क्या होगा, g dash of t and d x by d t क्या होगा, एफ डैश ऑफ टी। इस तरह से आप क्या करोगे, dy by D x को फाइंड करोगे, ओके ना। तो ये जो कैटेगरी है ये ज्यादातर कहाँ पे यूज होती है, differentiate u with respect to v, इस टाइप में होती है। तो differentiate u with respect to v, इसका मतलब क्या है, d u by d v find करना। तो u क्या होगा, एक थर्ड वेरिएबल में फंक्शन होगा, v भी क्या होगा, थर्ड वेरिएबल में फंक्शन होगा। तो इसका derivative फाइंड करो, इसका derivative फाइंड करो, दोनों का डिवीजन लो, तो आपको क्या मिलेगा, u का derivative with respect to v मिलेगा। तो ज्यादातर चलो एग्जांपल में ले लिया, so differentiate tan inverse of x with respect to, चलो यहाँ पे क्या ले लिया, cos x। तो आपको क्या करना है, इसको u बोलना है, इसको v बोलना है, इसका derivative लो du by D x, इसका derivative आएगा dv by d x, दोनों का डिवाइडेशन करके लो, आपको क्या मिलेगा, इसका derivative with respect to cos x मिलेगा। तो बेसिकली एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन के रिलेटिव डिफरेंशिएट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन यूज करते हैं। उसके बाद जो हमारी कैटेगरी आती है वो है डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन। क्या है, डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन। तो बेसिकली आपको ये जानना होगा कि implicit function and explicit function में क्या डिफरेंस है। तो अक्सर आपको क्या दिया जाता है, y is equal to function दिया जाता है। सो, आप y को x में, यानी कि y alone को आप x के बारे x के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो अगर आपका y only x and constant के टर्म में अगर एक्सप्रेस किया जाता है तो इस फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिट फंक्शन बोलते हैं।
Y can be expressed as a terms of x and constant alone, therefore it is called as a explicit function. लेकिन अक्सर क्या होता है, चलो इस तरह देखो, x into y is equal to cos of x plus y। अगर ये आपका फंक्शन है, cos की जगह sin of x plus y भी ले सकते हो, तो यहाँ पे आप y को सेपरेट आउट नहीं कर सकते, यानी कि इस फंक्शन को y is equal to something में आप लिख नहीं सकते, तो आपका y separate आएगा नहीं। तो इस तरह से अगर आपका जो फंक्शन है वो x and y में मिक्स्ड है, जिसे हम y को इन टर्म्स ऑफ x या फिर x को इन टर्म्स ऑफ y ऐसे लिख नहीं सकते, तो उस टाइप के फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, इम्प्लिसिट फंक्शन बोलते हैं। तो इम्प्लिसिट फंक्शन अगर होगा तो उसका डिफरेंशिएशन में dy by D x कैसे फाइंड करना है, तो सिंपल सी बात है, आप क्या करो, यहाँ इसे सीधा डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर दो। डिफरेंशिएट करने के बाद क्या मिलेगा, first as it is y का derivative क्या आएगा, dy by d x is equal to first second as it is y, इसका derivative one, sine of something का derivative क्या आता है, cos of something into something का derivative क्या है, one plus d y by d x, multiply कर लो, cos of x plus y plus cos of x plus y into d y by d x. तो यहाँ पे क्या है, x d y by d x plus y, यहाँ d y by d x है, यहाँ d y by d x है, इसको इधर लाओ, इसको इधर ले जाओ, तो आप d y by d x को कॉमन लो, कुछ तो मिलेगा, इसको वहां जाके डिवाइड करो, आपको क्या मिलेगा, d y by d x मिलेगा। तो आपको करना क्या है कि अगर आपका फंक्शन इम्प्लिसिट है तो आप उसको y is equal to something में नहीं लिख सकते, तो आपको जो दिया है वैसे ही उसको लेना है और डिफरेंशिएट करना है। अक्सर बच्चे गलती कर जाते हैं, जो फंक्शन दिया है ना उसको फिर से y is equal to में लिखते, ऐसी गलती यहाँ पे नहीं करनी है, जो दिया है उसको ऐसे ही लिखो और सीधा डिफरेंशिएशन कर दो। तो डिफरेंशिएट करने के बाद dy by D x के टर्म इक्वलिटी के वन साइड ले आओ और जो कॉमन होगा उसको फिर से अदर साइड में जाके डिवाइड कर दो, तो आपको dy by D x मिल जाएगा। तो ये टेक्निक बहुत ही आसान है, ज़्यादा हेक्टिक नहीं है, सिर्फ आपको समझने की जरूरत है कि आपको इसको y is equal to something में नहीं लिखना आता, तो इम्प्लिसिट फंक्शन होगा, तो आप सीधा उसको क्या करो, डिफरेंशिएट करो और dy by D x के टर्म्स वन साइड में कलेक्ट कर लो। तो इस तरह से आपका क्या होगा, इम्प्लिसिट फंक्शन डेरिवेटिव आ जाएगा। अब आपकी जो नेक्स्ट कैटेगरी है, तो नेक्स्ट कैटेगरी है आपकी higher order derivative, higher order derivative. तो फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, अच्छे से देखो, आप क्या करते हो, y is equal to f of x आपको फंक्शन दिया है, आपने इसको डिफरेंशिएट किया तो आपको क्या मिला, y dash is equal to, या फिर आप इसे वाई वन भी बोल सकते हो, या d y by d x बोल सकते हो, या dy बोल सकते हो। ये क्या हो गया, एफ डैश ऑफ एक्स हो गया। अगर आपने इसे फिर से डिफरेंशिएट किया तो आपको क्या मिलेगा, d square y by d x square या फिर वाई टू या फिर वाई डबल डैश या फिर d square y is equal to f double dash of x मिलेगा। अगर आपने इसे फिर से डिफरेंशिएट किया so d cube y by d x cube या फिर वाई थ्री या फिर वाई ट्रिपल डैश या फिर d cube y is equal to f triple dash of x, इस तरह से मिलेगा। तो ऐसे आपने कंटिन्यू किया तो d raise to n by d x raise to n y n y n is equal to d n y is equal to f raise to n x. तो इसे हम क्या बोलते हैं, nth order derivative बोलते हैं। ओके, तो इस तरह से हमें यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर पे फोकस करना है एंड nth order पे फोकस करना है। तो ये है आपका nth order derivative, मतलब आपने दिए हुए फंक्शन को nth time क्या किया है, डिफरेंशिएट किया है। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स आएंगे ना ज़्यादातर, तो यहाँ पे nth order find करने के लिए और सेकेंड ऑर्डर के जो शो that के प्रॉब्लम्स होते हैं उसमें, तो यहाँ पे आपके क्रिटिकली क्या होता है, d square y by d x square find करो। अब यहाँ पे आपको पैरामेट्रिक रूल का भी यूज करना पड़ता है। कभी कभी आपको क्या दिया, y is function of theta दिया, x is function of theta दिया और बोला d square y by d x square find करो। तो आपको क्या करना होता है, पैरामेट्रिक रूल से पहले d y by d x find करना होता है और उसके बाद उसका सेकेंड डेरिवेटिव लेना पड़ता है। और एक बात, जब डी सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव के जो शो that के प्रॉब्लम्स होते हैं वो भी क्रिटिकल होते हैं और ज़्यादातर सी ई टी में या फिर कॉम्पिटिटिव में इसके बारे में क्वेश्चंस होते हैं। तो शो that के प्रॉब्लम जब हम सॉल्व करते हैं ना, तो हमको हाफ पार्ट दिया होता है और हाफ पार्ट हमें एम सी क्यू से सिलेक्ट करना होता है। तो अक्सर आपको जो दिया है ना उसकी तरफ कॉन्सेंट्रेट करो तो आपका शो that आता है। बहुत से स्टूडेंट जो है उनको यहाँ पे दिक्कत आती है, परेशानी आती है कि जो उनके प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व नहीं होते क्योंकि वो गलत तरह से उसको सॉल्व करते हैं। चलो यहाँ पे देखो, अगर y is equal to sine inverse of x, simple question लेता हूं, ऐसा दिया है और आपके शो that में ऐसा कुछ तो है, समथिंग लिखा है। चलो तो मुझे फाइंड करना है ऐसा कुछ और दिया है ऐसा कुछ, तो यहां से क्लियर हो जाएगा मुझे सेकेंड टाइम डिफरेंशिएट करना है। तो आपको इसकी तरफ अच्छे से ध्यान देना होगा। मैंने यहाँ पे फर्स्ट डिफरेंशिएट किया तो क्या मिला, d y by d x is equal to sine inverse x का डेरिवेटिव है one upon root of one minus x square. तो मैं अब आपको यहाँ पे बेसिक चीज बताने जा रहा हूँ जो आपके समझ में आनी चाहिए, आपको अच्छे से इसे समझना होगा। तो चीज क्या है कि यहाँ पे देखो आपके root of one minus x square है, लेकिन यहाँ पे रूट नहीं है, यानी कि मैं आइडिया जो आपको बताने जा रहा हूं वो है स्क्वेयरिंग की। बहुत से क्रिटिकल प्रॉब्लम आप आप स्क्वेयरिंग टेक्निक से बहुत ही आसानी में सॉल्व कर सकते हो। मुझे जो डिमांड थे उसमें रूट नहीं है, लेकिन जो आया है इसमें रूट है। आप गलती क्या करते हो, आप यहीं पे सेकेंड टाइम डिफरेंशिएट करते हो। मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं यहाँ पे स्क्वायर लेता हूँ। सो स्क्वायर लेने के बाद क्या मिलेगा, d y by d x bracket square is equal to one upon one minus x square, cross multiply किया one minus x square into d y by d x bracket square is equal to one. अब मैं डिफरेंशिएट करूंगा, first as it is one minus x square, इसका derivative two d y by d x into D square y by d x square plus second as it is d y by d x bracket का स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव माइनस टू एक्स, इसका डेरिवेटिव जीरो। सो यहाँ पे two d y by d x, यहाँ पे two d y by d x, तो क्या बचा one minus x square into d square y by d x square minus यहाँ पे x, यहाँ पे d y by d x is equal to zero, ये इधर गया तो ये इक्वल टू होगा और आपका आंसर आ जाएगा x d y by d x. तो इतने बेसिक स्टेप्स में अपना आंसर आना चाहिए। क्यों? यहाँ पे मैंने सिर्फ एक टेक्निक यहाँ पे यूज की है, वो है स्क्वेयरिंग की। तो आपको ये देखो कि आपका जो फर्स्ट डेरिवेटिव आता है ना, उसके तुरंत बाद आपको सेकेंड डेरिवेटिव नहीं लेना है। तो आपको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है मुझे क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, और बस यही डिफरेंस में आप क्या करते हो, स्क्वेयरिंग कर स्क्वेयरिंग अगर कर लोगे ना तो आपका आंसर आना तय है। तो इस तरह से सेकेंड ऑर्डर में आपके जो शो that के प्रॉब्लम जो होंगे वो बहुत ही सिंपल हो जाएंगे। अब लास्ट आर्टिकल में क्या है, आपको nth order derivative find करना आना चाहिए। तो उसका भी एक एग्जांपल लेके आपको यहाँ पे बताता हूँ अच्छे। देखो चलो मेरे पास क्या है, y is equal to sine of x है, तो मैंने इसको डिफरेंशिएट किया, मुझे क्या मिला, y dash is equal to क्या है, साइन x का डेरिवेटिव आएगा cos x। तो cos x को फिर से मुझे sin x में अगर लिखना है तो कैसे लिखूंगा, sine of pi by two minus x, इस तरह से, क्योंकि sine pi by two minus x क्या मिलेगा, cos x। तो अब क्या होगा, इसे फिर से डिफरेंशिएट किया तो क्या होगा, y double dash is equal to sine of something. So sine of something यानी कि क्या होगा, साइन का डेरिवेटिव क्या आएगा फिर से cos of pi by two minus x into minus x का डेरिवेटिव माइनस वन आएगा, तो यहाँ पे minus cos of pi by two minus x होगा। तो cos है तो इसके लिए पहले हम क्या करेंगे, माइनस cos कब आएगा, cos of pi minus theta, ऐसे लेंगे, थीटा मतलब क्या, pi by two minus x. तो cos pi minus theta मतलब क्या होगा, माइनस cos theta. तो अब इसे सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, cos of pi minus pi by two यानी कि pi by two minus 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 यानी कि plus x, pi minus pi by two मतलब पाई बाई टू आ गया, माइनस माइनस प्लस यानी कि पाई बाई टू एक्स आ गया। अब cos pi by two plus x, लेकिन मुझे साइन में चाहिए, इसका फिर से कन्वर्जन अगर मुझे करना है साइन में तो क्या आएगा, cos का कन्वर्जन साइन में लेने के लिए cos pi by two minus x pi by two plus x, इसका मतलब क्या होगा, माइनस साइन एक्स। तो माइनस साइन एक्स को फिर से हम कैसे लिखेंगे, sine of pi plus x. तो इस तरह से आएगा, तो पाई प्लस एक्स में आ गया, या फिर आप इसे लिख सकते हो। तो ये आपका क्या आ गया, सेकेंड डेरिवेटिव। सो आपका फर्स्ट डेरिवेटिव क्या था, Sine pi by two minus x, आपका सेकेंड डेरिवेटिव था क्या था, माइनस साइन एक्स, तो साइन एक्स क्या है आपका y है, सो वाई डबल डैश आपका क्या आ गया, माइनस वाई आ गया। तो आप आप यहाँ से कितनी भी बार डिफरेंशिएट कर लो आपको तकलीफ नहीं होगी। तो आपको थर्ड, तो nth order find करने के लिए बेसिकली आपको करना क्या होता है, थ्री टाइम्स डिफरेंशिएट करना होता है, first derivative, second derivative and third derivative. तो तीनों डेरिवेटिव अगर आप फाइंड कर लोगे ना तो आपको क्या करना है, जनरलाइजेशन करना है। जनरलाइजेशन करने के बाद आपके आंसर्स आ जाएंगे। तो nth order derivative के प्रॉब्लम्स को अगर आपको अच्छे से समझना है तो वीडियो में मैंने आपको एक और लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में, आप उसे देख सकते हो। nth order के प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करने हैं आपके क्लियर हो जाएंगे। तो ये जो वीडियो है आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, और आपने अगर आपने अगर Expert Dahe को चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है so kindly subscribe the channel for the latest notification. Thank you very much.